नमस्कार साथियों, आज हम पढ़ेंगे भूगोल का अध्याय चार, जिसका नाम है कृषि। देखो बच्चों, इस अध्याय के अंदर हम देखेंगे कृषि के बारे में, कृषि की विधियों के बारे में, विभिन्न प्रकार की फसलों के बारे में और विभिन्न प्रकार के परिस्थितियों में किन प्रकार की फसलों को उगाया जाता है। तो आइए प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि कृषि, कृषि क्या है? देखो, एक प्राथमिक क्रिया है। देखो प्राथमिक क्रिया, देखो तीन प्रकार की क्रियाएं होती हैं बच्चों, एक होती है प्राथमिक, एक होती है द्वितीयक और एक होती है तृतीयक। प्राथमिक के अंदर वे उत्पाद आते हैं जो किसी भी उद्योग के लिए या किसी भी आवश्यकता के लिए कच्चे माल के रूप में काम आती है। द्वितीयक के अंदर वे सेवाएं आती हैं जो प्राथमिक से प्राप्त की जाती हैं। जैसे कि मान लो हमने गेहूं तैयार की, तो गेहूं उगाई जाती है तो वो हमारे लिए क्या थी? प्राथमिक। और उस गेहूं से आटा बनाया गया तो आटा गेहूं से बनाया गया तो आटा हमारे लिए क्या हो गया? द्वितीयक। और तृतीयक क्षेत्र के अंदर आती हैं सेवाएं, जो अभी हमारे इस अध्याय का हिस्सा नहीं है, क्योंकि सेवाओं के अंदर विभिन्न प्रकार की सेवाएं आती हैं, जैसे कि बैंकिंग सेवा, इस प्रकार की सेवाएं तृतीयक क्षेत्र में आती हैं। अभी हम प्राथमिक क्षेत्र और द्वितीयक क्षेत्र की बात करेंगे। प्राथमिक क्षेत्र में उत्पादन से संबंधित और द्वितीयक क्षेत्र में उन प्राथमिक क्षेत्रों से बनी हुई वस्तुएं। जैसे कि मैंने आपको बताया कृषि क्या है? प्राथमिक है, क्योंकि ये हमें उत्पाद प्राप्त करके देती है। फसलों, फलों, सब्जियों, फूलों को उगाना और पशुधन पालन इसमें शामिल है। भारत की दो तिहाई जनसंख्या अब तक कृषि पर निर्भर है, इसीलिए भारत को कृषि प्रधान देश भी कहा जाता है। कृषि प्रधान का मतलब है कि भारत की अधिकांशतः जो जनता है अभी भी कृषि करके अपनी जीविकोपार्जन या अपनी जीविका चला रही है। अब मैं बात करूं अगर कृषि तंत्र की, कि ये कृषि तंत्र क्या है, तो कृषि तंत्र का मतलब है कि कृषि कैसे की जाती है, कृषि करने के लिए किन किन चीजों की आवश्यकता होती है, तो इन सब बातों की चर्चा हम कृषि तंत्र में करेंगे। कृषि या खेती को एक तंत्र के रूप में देखा जा सकता है। इसके महत्वपूर्ण निवेश, निवेश यानी कि कृषि करने के लिए किन किन चीजों की आवश्यकता होती है। तो बीज, सबसे पहले तो हमें बीज चाहिए बुआई के लिए। उर्वरक, अब कई बार क्या होता है फसल बनने के बाद कुछ घास फूस भी उगना प्रारंभ हो जाते हैं, तो उन घास फूस को खत्म करने के लिए, या मैं ऐसे बोलूं कि कई बार मिट्टी की उर्वरकता बढ़ाने के लिए भी हमें किसका उपयोग करना पड़ता है, उर्वरकों का उपयोग करना पड़ता है। मशीनरी, मशीनरी के अंदर ट्रैक्टर आ गए, हल आ गए, ये सब किसमें आएंगे, मशीनरी में। और श्रमिक यानी कि किसान, जुताई, बुआई, सिंचाई, निराई और कटाई, इसकी कुछ संक्रियाएं यानी कि इसकी क्रियाएं, इसके अंदर क्या क्या किया जाता है, मतलब कृषि करने के लिए क्या क्या आपको वहां काम करने पड़ेंगे, यानी कि आपको जुताई भी करनी पड़ेगी, बुआई भी करनी पड़ेगी और अंतिम समय में कटाई भी करनी पड़ेगी।
इस तंत्र के निर्गतों से, निर्गतों के अंतर्गत फसल, ऊन, डेयरी, कुक्कुट उत्पाद आते हैं। अगर उत्पादों, उत्पादकों की बात करें तो जैसे आपने कृषि की तो इससे आपको क्या मिलेगी, फसल मिलेगी। जैसे कि मान लो आपने गेहूं बोई तो आपको गेहूं मिलेगी। फसल, ऊन, अगर आप, आपने जैसे देखो मैंने आपको पहले भी बताया कि जो पशुपालन है वो भी कृषि के अंतर्गत आता है। मान लो, मान लो आप भेड़ों को पाल रही हैं तो भेड़ों को पालने से एकमात्र फायदा है ऊन का, क्योंकि उनसे क्या प्राप्त होती है हमें, ऊन प्राप्त होती है। आगे चलते हैं। अब बच्चों ये वो क्षेत्र दर्शाए गए हैं जहां कृषि की जाती है। आप देख सकते हैं जो आपको ये ग्रीन ग्रीन जो हरा क्षेत्र दिखाई दे रहा है, आप देख सकते हैं, ये देखो भारत का ये हिस्सा, और ऐसे ही हमारे ऑस्ट्रेलिया का ये हिस्सा, उत्तरी अमेरिका का, और अगर अपने दक्षिण अमेरिका की बात करें तो यहाँ आपको जितना भी ग्रीन ग्रीन हिस्सा दिख रहा है, ये सभी हिस्सा जो है ये दर्शाता है कि कहाँ कहाँ कृषि की जा रही है। आगे चलते हैं। अब मैं बात करूंगा कृषि के प्रकार, कि कृषि के प्रकार क्या होते हैं, और इनमें सबसे पहले आता है निर्वाह कृषि। बच्चों निर्वाह कृषि का मतलब होता है वो कृषि जो सिर्फ जो कृषि कर रहा है, यानी जो कृषि पालक है, यानी कि जो किसान है, उसकी जरूरतों को पूरा करने के लिए की जाए, यानी कि सिर्फ उतनी ही कृषि जिससे वह अपनी जरूरतों को पूरा कर सके, जरूरतों यानी कि अपने खाने पीने की जरूरतों को पूरा कर सके। इस प्रकार की कृषि कृषक परिवार की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए की जाती है, जैसा कि मैंने आपको बताया सिर्फ अपनी ही जरूरतों को पूरा करने के लिए। क्यों बच्चों? ऐसी कृषि के अंदर अपने को प्रौद्योगिकी का कम से कम उपयोग करना पड़ेगा, क्योंकि एक बहुत ही छोटे स्तर पर यह कृषि करनी पड़ेगी। श्रमिकों की आवश्यकता कम होगी, क्योंकि आपको सिर्फ अपने परिवार के आवश्यकता के लिए ही कृषि करनी है। पारंपरिक रूप से कम उपज, अगर आप उर्वरकों का कम उपयोग करोगे, प्रौद्योगिकी का कम उपयोग करोगे, तो अपने को पता है उपज भी होगी, वो भी क्या होगी, कम ही प्राप्त होगी। कम उपज प्राप्त करने के लिए निम्न स्तरीय प्रौद्योगिकी, प्रौद्योगिकी यानी कि टेक्नोलॉजी, पारिवारिक श्रम का उपयोग किया जाता है। निर्वाह कृषि को पुनः गहन निर्वाह कृषि और आदिम निर्वाह यानी कि एक आदमी के लिए या पूरे परिवार के लिए भी वर्गीकृत किया जा सकता है। स्थानांतरित कृषि, इसमें क्या होता है बच्चों, स्थानांतरित कृषि के अंदर यानी कि एक स्थान पर कृषि नहीं की जाती। इसमें क्या किया जाता है, मान लो कहीं एक बहुत बड़ा जंगल का एरिया है तो उसमें से कुछ स्थान से जंगल काटे जाएंगे, वहां पेड़ों को जलाया जाएगा और पेड़ों को जलाने से जो राख प्राप्त होगी उस स्थान पे वो राख को पूरा फैला दिया जाएगा और राख को फैलाने के बाद वो जो मिट्टी है उसमें उर्वरता बढ़ जाती है और बाद में उस स्थान पे कृषि की जाती है।
जब उस मिट्टी की उर्वरता खत्म हो जाती है तो जो किसान होता है उस स्थान को छोड़कर अगले स्थान की तरफ चला जाता है। यानी कि जब ये काम लगातार चलता जा रहा है तो इस कृषि को बोलते हैं स्थानांतरित कृषि। देखते हैं अमेजन बेसिन। अमेजन बेसिन मतलब अमेजन के जंगल जो कि दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। तो अमेजन बेसिन की सघन वन, सघन वन मतलब बहुत ही कम जगह पर बहुत सारे पेड़, सघन वन उष्णकटिबंधीय अफ्रीका, दक्षिणी पूर्व एशिया और उत्तरी पूर्वी भारत के भागों में प्रचलित है। यानी कि बताया गया है कि स्थानांतरित कृषि किन किन भागों में की जा रही है। ये भारी वर्षा और वनस्पति के तीव्र पुनर्जन्म वाले क्षेत्र हैं। देखो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था, वन किन क्षेत्रों में अधिक होंगे? जहां भारी वर्षा होती है, और जितने ज्यादा वन होंगे उतनी ज्यादा जमीन बनेगी स्थानांतरित कृषि करने के लिए। वृक्षों को काटकर और जलाकर भूखंड को साफ किया जाता है, तब राख को मृदा में मिलाया जाता है तथा मक्का, रतालू, आलू और कसावा जैसी फसलों को उगाया जाता है। भूमि की उर्वरता की समाप्ति के बाद वह भूमि छोड़ दी जाती है और कृषक नए भूखंड पर चला जाता है। स्थानांतरित कृषि को कृतन एवं दहन कृषि के रूप में भी जा-, जाना जाता है। दहन यानी कि आपको पता है पेड़ों को जलाकर की जाती है। जैसा कि मैंने आपको बताया एक स्थान पे कृषि की, जैसे ही उर्वरता खत्म हुई दूसरे स्थान पे चले गए, तो ये क्या थी? स्थानांतरित कृषि। अब हम पढ़ेंगे चलवासी पशुचारण। जैसा कि बच्चों इसके नाम से स्पष्ट है, चलवासी यानी कि घूम घूम कर पशु चारण करना, घूम घूम कर पशुओं को चराना, ये क्या हो गया? चलवासी पशुचारण। जैसे कि इस अध्याय के प्रारंभ में मैंने आपको बताया था कि जो पशुपालन है ये भी एक क्या है, कृषि का ही हिस्सा माना जाता है, यानी कि ये भी एक प्रकार की कृषि ही मानी जाती है। तो घूम घूम कर अपने पालतू जो जंतु हैं, अब वो गाय भी हो सकती है, ऊंट भी हो सकते हैं, बकरी भी हो सकती है, भेड़ भी हो सकती है, यानी कि अलग-अलग जो जंतु हैं उनसे अलग-अलग उत्पाद प्राप्त होते हैं, उन उत्पादों को बेचकर अपनी आजीविका चलाई जाती है। तो इसलिए जो किसान जो है वो क्या काम करते हैं, घूम घूम कर अलग-अलग स्थानों पर जाकर अपने पशुओं को चराते हैं। तो इस कृषि को मैंने क्या बोल दिया, इस पशुचारण को मैंने क्या बोल दिया, चलवासी पशुचारण। सहारा, ये बच्चों अफ्रीका महाद्वीप की बात कर रहे हैं, तो सहारा के अर्ध शुष्क और शुष्क प्रदेशों में, मतलब ये चलवासी पशुचारण कहाँ होता है उसकी बात कर रहे हैं। क्योंकि देखो बच्चों ये इतने शुष्क है कि यहाँ जो कृषि है वो नहीं की जाती, तो यहाँ कृषि के रूप में पशुचारण ही किया जाता है। मध्य एशिया, मध्य एशिया यानी कि सऊदी अरेबिया, कतर, ओमान, इनकी बात कर रहे हैं। और भारत के कुछ भागों जैसे rajasthan, आपको पता है rajasthan के अंदर थार का मरुस्थल पड़ता है, तो थार के मरुस्थल के अंदर जो कृषि है वो उसकी मात्रा कम है, कृषि कम जगहों पर की जाती है, तो वहां भी अधिकतर क्या किया जाता है, पशुचारण ही किया जाता है। तथा जम्मू और कश्मीर में प्रचलित है, यानी कि पशुचारण कहाँ कहाँ प्रचलित है। इस प्रकार की कृषि में पशुचारक अपने पशुओं के साथ चारे और पानी के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर निश्चित मार्गों से घूमते हैं। इस प्रकार की गतिविधि जलवायुविक बाधाओं और भूभाग की प्रतिक्रिया स्वरूप उत्पन्न होती है। जैसे कि मैंने आपको बताया जलवायु क्रिया या भूभाग का मतलब, अब जब मैं बात कर रहा हूं सहारा मरुस्थल की, तो वहां कृषि नहीं की जा सकती, तो वहां के जो किसान है, वहां के जो लोग हैं, अपनी जीविका चलाने के लिए क्या करेंगे, पशुपालन करेंगे। यानी कि ये पशुपालन, या मैं ऐसे बोलूं कि चलवासी पशुपालन जो है वो भी कहीं ना कहीं निर्भर करता है उस भूभाग की स्थिति पर। अगर मान लो वहीं अच्छी कृषि हो रही है तो फिर वहां इसका चलन बहुत ही कम होगा। जैसा कि मैंने आपको इन प्रदेशों के बारे में बताया, ये वही प्रदेश हैं जहां कृषि नहीं होती। पशुचारक मुख्यतः भेड़, ऊंट, मवेशी, मवेशी यानी कि भैंस वगैरह, मवेशी, याक और बकरियां पालते हैं। ये पशुचारकों और उनके परिवारों के लिए दूध, मांस, ऊन, खाल और अन्य उत्पाद उपलब्ध कराते हैं और जिन्हें बाजार में बेचकर जो किसान है अपनी जीविका चलाता है। वाणिज्यिक कृषि, बच्चों वाणिज्यिक कृषि का मतलब होता है वो कृषि जिसे किसान बाजार में बेचकर लाभ कमाता है, ऐसी कृषि को बोला जाता है वाणिज्यिक कृषि। जैसे आपने देखा होगा हमारे यहाँ किसान एक बड़ी मात्रा में, अगर मैं गेहूं का उदाहरण लूं तो बड़ी मात्रा में गेहूं का उत्पादन करते हैं। अब उतनी गेहूं जो है वो किसान के घर पे तो लगेगी नहीं, तो वो बची हुई गेहूं बाजार में बेच कर आता है। तो ये भी एक प्रकार की क्या आ गई, वाणिज्यिक। और इससे भी अच्छी अगर मैं वाणिज्यिक जो सिर्फ बाजार में बेचने के लिए ही की जाती है, जैसे कि चाय, कॉफी, ये कुछ ऐसी फसलें हैं जो बाजार में बेचने के लिए ही की जाती है। गन्ना, तो ये कुछ प्रमुख वाणिज्यिक फसलें हैं। वाणिज्यिक कृषि में फसल उत्पादन और पशुपालन बाजार में विक्रय हेतु किया जाता है, यानी कि बाजार में बेचकर जीविका या धन कमाने के लिए। अब मैं बात करता हूं रोपण कृषि। बच्चों रोपण कृषि है ये वाणिज्यिक कृषि का ही भाग है, यानी कि रोपण कृषि के अंदर वही फसलें आती हैं जिन्हें बाजार में बेचा जा सकता है और एक अच्छा खासा लाभ या धन कमाया जा सकता है। वाणिज्यिक कृषि का एक प्रकार जहां चाय, कहवा, काजू, रबड़, केला अथवा कपास की एकल फसल उगाई जाती है। जैसा कि मैंने आपको बताया, इन चीज़ों का उपभोग किसान अपने लिए बहुत ही कम करता है। इनकी जो खेती है सिर्फ की जाती है बाजार में विक्रय करने के लिए।
रोपण कृषि के मुख्य क्षेत्र, अगर मैं क्षेत्रों की बात करूं तो विश्व के उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में पाए जाते हैं, जैसे कि मलेशिया में रबड़, ब्राजील में कहवा, भारत और श्रीलंका में चाय, इसके क्या है रोपण कृषि के प्रमुख उदाहरण है। आगे देखते हैं मुख्य फसलें। अब हम बात करेंगे बच्चे मुख्य फसलों की कि कौन कौन सी मुख्य फसल और उनकी लिए उपयुक्त मिट्टी या उपयुक्त वातावरण क्या रहता है। सबसे पहले अपने बात करते हैं चावल की। देखो बच्चों, चावल जो है इसका सबसे बड़ा उत्पादकता जो देश है, उत्पादन करने वाला जो देश है वो है चाइना, यानी कि चीन। यानी कि विश्व में सबसे ज्यादा चावल जो उगाए जाते हैं वो उगाए जाते हैं चीन के अंदर। और चीन के बाद जो नंबर आता है वो आता है भारत का। यहां आप देख सकते हैं कि चीन चावल उत्पादन में अग्रणी है और इसके बाद क्रमशः भारत, जापान, श्रीलंका और मिस्र है। मैं बात करता हूं गेहूं की। गेहूं जो है भारत में यह शीत ऋतु में उगाया जाता है और शीत ऋतु में उगाई जाने वाली फसलों को बोलते हैं रबी की फसल। यानी कि गेहूं किस फसल के अंतर्गत आता है? रबी की फसल के अंतर्गत आता है। जबकि आपने देखा होगा चावल जो है ग्रीष्म ऋतु में आता है, तो चावल है खरीफ की फसल। आप देख सकते हैं यहां कुछ महिलाएं हैं जो क्या कर रही है, चावल का रोपण कर रही हैं। तो चावल जो फसल है इसका रोपण किया जाता है, इसके कोई बीज नहीं आते। आगे देखते हैं मिलेट। मिलेट क्या है? देखो बच्चों, मिलेट के अंदर आते हैं मोटे अनाज, यानी कि बाजरा, मक्का, इन सबको बोला जाता है मोटा अनाज। तो मैं बात करता हूं मिलेट की, तो ये मोटे अनाज के रूप में भी जाने जाते हैं और कम उपजाऊ तथा बलुई मृदा में उगाई जा सकती है, यानी कि रेगिस्तान के इलाकों में भी हो सकती है। यानी कि अगर मैं देखूं भारत के दृष्टिकोण से, अगर मैं इसे देखूं तो भारत के rajasthan के थार के मरुस्थल में ये आसानी से उगाई जा सकती हैं या इनका उत्पादन किया जा सकता है। ये ऐसी फसल है जिसे कम वर्षा और उच्च से मध्यम तापमान तथा पर्याप्त सूर्य प्रकाश की आवश्यकता होती है, जैसे कि ज्वार, बाजरा, रागी आदि। और आप देख सकते हो यहाँ ये है ज्वार की फसल, आप देख सकते हो, सॉरी ये है मक्का की फसल। आगे देखिए, अब मैं बात करता हूं मक्का की। इसके लिए मध्यम तापमान, वर्षा और अधिक धूप की आवश्यकता होती है। मक्का, अगर मैं मक्के की बात करूं कि मक्के का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है, तो ये होता है उत्तर अमेरिका के अंदर। उसके बाद ब्राजील, चीन, रूस, कनाडा, भारत और मैक्सिको। यानी कि अगर मक्के के अंदर सर्वाधिक उत्पादक करने, उत्पादन करने वाले देश की बात नाम करें तो कौन सा देश है? उत्तर अमेरिका महाद्वीप। आगे देखो कपास।
यह काली और जलोढ़ मृदा में सर्वोत्तम उगती है, यानी कि इसके लिए उपयुक्त मिट्टी की बात करूं कपास के लिए तो कौन सी है? काली मिट्टी। काली मिट्टी उन क्षेत्रों में पाई जाती है जहां पहाड़ियां, पहाड़ी क्षेत्र ज्यादा है। जैसे कि अगर मैं बात करूं गुजरात का भूभाग, मध्य प्रदेश का भूभाग, rajasthan के अरावली के क्षेत्र, तो वहां सब जगह क्या पाई जाती है? काली मिट्टी। और काली मिट्टी कपास के लिए क्या है? उपयुक्त मिट्टी है। चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, भारत, पाकिस्तान, ब्राजील और मिड कपास के अग्रणी उत्पादक है। अब आप बात करते हैं पटसन की। पटसन या इसे सुनहरी रेशा भी कहा जाता है। पटसन या सुनहरी रेशा, अगर मैं भारत के दृष्टिकोण से देखूं, देखो बच्चों अगर इसका मैं काम देखूं कि इसके उपयोग क्या होते हैं, तो इसका उपयोग आता है वस्त्र बनाने में। और पटसन के उत्पादन की बात करूं तो भारत का पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश जो है वो इसमें अग्रणी है। जैसा कि हम देख सकते हैं यहाँ कि इसको सुनहरा रेशा के रूप में भी जाना जाता है, गोल्डन फाइबर, सुनहरा रेशा। यह जलोढ़ मृदा, यानी कि इसके लिए उपयुक्त जो मृदा है वो कौन सी है? जलोढ़ मृदा में अच्छे ढंग से विकसित होता है। इससे उच्च तापमान, भारी वर्षा और आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है। भारत और बांग्लादेश पटसन के अग्रणी उत्पादक हैं। आगे देखते हैं कॉफी। ये सभी वाणिज्यिक फसलों के उदाहरण हैं, हम सभी वाणिज्यिक फसलों को देख रहे हैं। अब मैं बात करता हूं कॉफी की, तो इसके लिए गर्म एवं आर्द्र जलवायु, अगर मैं जलवायु की बात करूं तो कॉफी के लिए कैसी जलवायु की आवश्यकता है? गर्म और आर्द्र जलवायु। और सुअपवाहित दोमट मृदा, यानी कि मृदा की बात करूं तो कौन सी है? दोमट मृदा। और जलवायु की बात करें तो गर्म व आर्द्र की आवश्यकता होती है। और अगर इसके अंदर मैं अग्रणी देशों की बात करूं तो ब्राजील कॉफी का अग्रणी उत्पादक है। ब्राजील ये हमारे पड़ता है दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में। इसके पश्चात कोलंबिया और भारत है। अब मैं बात करता हूं चाय की। बागानों में उगाई जाने वाली एक पेय फसल है। पेय फसल यानी कि चाय का उपयोग हम पेय पदार्थ के रूप में करते हैं, इसलिए इसे क्या क्या कहा जाता है? पेय पदार्थ भी कहा जाता है। इसकी कोमल पत्तियों की वृद्धि के लिए ठंडी जलवायु और वर्ष भर समवितरित उच्च वर्षा की आवश्यकता होती है। यानी कि जलवायु कैसी है इसके लिए? ठंडी जलवायु, और वर्षा पूरे साल एक जैसी होनी चाहिए। अब मैं बात करता हूं कृषि का विकास कि कृषि का विश्व के अंदर अगर मैं बात करूं, विश्व के दृष्टिकोण से देखूं तो कृषि का विकास कैसे हुआ? देखो बच्चों, कृषि का विकास एक दिन में नहीं हुआ, इसके विकास के लिए हजारों साल लगे। देखते हैं कैसे विकास हुआ। तो कृषि का विकास विश्व के विभिन्न भागों में विभिन्न गतियों से हुआ। जैसा कि मैंने आपको बताया, एक दिन में ऐसे अंतर नहीं आए, धीरे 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 हमने कृषि करना सीखा, विभिन्न प्रकार की फसलों की उपज प्राप्त करना सीखी। अधिक जनसंख्या वाले विकासशील देश अधिकतर गहन कृषि करते हैं, जहां छोटी जोतों पर सामान्यतः जीविकोपार्जन पार्जन के लिए फसलें उगाई जाती हैं। बड़े देश, विकासशील देश यानी कि भारत जैसे देश की बात कर रहे हैं, और बड़ी जोतें वाणिज्यिक कृषि। वाणिज्यिक कृषि का मतलब आप समझ ही गए होंगे, यानी कि फसलों को बेचने के लिए और उनसे धन या लाभ कमाने के लिए, और छोटी जोतों पर सिर्फ अपनी जीविका को चलाने के लिए के लिए अधिक उपयुक्त होती है, जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया। बच्चों ये बड़े देश हैं पर इनके अंदर जनसंख्या कम है, तो यहाँ खेती करने के लिए एक बड़ी भूमि उपलब्ध है, इसलिए ये वाणिज्यिक कृषि के रूप में बड़ी भूमि को उपयोग कर सकते हैं। तो बच्चों इसी के साथ हमारा ये अध्याय यही समाप्त होता है। इस अध्याय के अंदर हमने कृषि के बारे में जाना, विभिन्न प्रकार की कृषियों के बारे में देखा, कृषि के प्रकार के बारे में जाना, फसलों के बारे में जाना, उपयुक्त उनके लिए उपयुक्त जलवायु को देखा, मृदा को देखा। और अब हम मिलते हैं हमारे अगले अध्याय के साथ। धन्यवाद।